तो दोस्तों बहुत ही खूबसूरत व्यू और हम लोग पहुंच चुके हैं पारापुर जलप्रपात। इस वक्त हम लोग ऊपर खड़े हैं, तो सोमेश भी और संतोष भाई मेरे पीछे हैं और मनोज भाई भी हैं। तो देखिए दोस्तों पीछे की नदी दिख रही है और अभी ठंडी का सीज़न है तो पानी काफ़ी कम है यहाँ पे, लेकिन फिर भी बाकी जलप्रपातों की अपेक्षा यह जलप्रपात अभी नहीं सूखा है। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को लेके चलता हूँ मैं नीचे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह पारापुर जलप्रपात। तो जलप्रपात के ऊपरी हिस्से में अभी हम लोग हैं और ऊपर का हिस्सा शूट कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे छोटे छोटे जलप्रपातों की एक श्रृंखला सी है और इसीलिए हमारा बस्तर इतना खूबसूरत लगता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस वाटरफॉल जो छोटे से सामने दिख रहे हैं वाटरफॉल, उस हिस्से पे और उसके ऊपर एक और है, तो वहाँ पे ले जाके आप लोगों को पास से दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों इस वक्त मैं पारापुर जलप्रपात के दूसरी छोर पे हूँ। पारापुर जलप्रपात से हम लोग उस रास्ते से आए हैं और मैं नदी पार करके इस पार ऊपर आ चुका हूँ। तो देख सकते हैं काफ़ी सारी चट्टानें दिख रही होंगी नीचे आप लोगों को और काफ़ी खूबसूरत है दोस्तों, पिकनिक के लिए बहुत ही शानदार जगह। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ चट्टानें ऐसी ढीली हैं कि दिखने में तो बहुत बड़ी लग रही है, लेकिन दोस्तों वो पैर रखने से हिल रहा है। तो अगर आप लोग कभी आएँ तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें कि अपनी सुरक्षा पहले। और बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों यह पारापुर जलप्रपात के ऊपर का हिस्सा। तो जो जलप्रपात है दोस्तों वो उस हिस्से पे है और नदी के रास्ते में इस हिस्से से चढ़कर ऐसे किनारे किनारे होते हुए यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो यहाँ पर भी एक वाटरफॉल है छोटा सा, तो उसे दिखाता हूँ। और दोस्तों उस जगह पे वहाँ पे एक वाटरफॉल है, उसे भी दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों पास से दिखाता हूँ आप लोगों को।
तो दोस्तों एक छोटा सा वाटरफॉल वो उसे कहा जा सकता है, एक छोटा सा ये इस तरफ से भी पानी बह रहा है दोस्तों काफ़ी तेज़ी से। और सामने देख सकते हैं एक झील की तरह नज़र आ रही है। तो ये काफ़ी गहरा स्थान है दोस्तों, क्योंकि नीचे मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, पूरा पानी एकदम हरा हरा है, बिल्कुल काई है। तो दोस्तों एक काफ़ी बड़ा सा चट्टान इस जगह पे और इस हिस्से पे काफ़ी गहराई है दोस्तों। दोस्तों कैमरे में आप लोग ठीक से देख पा रहे हैं कि नहीं, लेकिन इस जगह की जो चट्टान है दोस्तों काफ़ी रंग बिरंगी है। हल्का कहा जाए तो बैगनी कह सकते हैं दोस्तों, बैगनी साइड सा लग रहा है। ये हल्का पिंक लग रहा है ये वाला हिस्सा, और ये वाला हिस्सा देख सकते हैं दोस्तों सफ़ेद बैगनी, काफ़ी खूबसूरत है दोस्तों ये चट्टानें। और मुझे नहीं मालूम इन चट्टानों को क्या कहते हैं, लेकिन बहुत ही खूबसूरत। और दोस्तों एक चीज़ मैं सोच रहा हूँ, इस वक्त जहाँ पे मैं खड़ा हूँ दोस्तों यह भी एक वाटरफॉल ही होगा, क्योंकि वो हिस्सा देख सकते हैं उस जगह से पानी आ रहा है उस तरफ से, उस वाले हिस्से से। तो इस जगह मैं खड़ा हूँ दोस्तों, ये काफ़ी हाइट में है, काफ़ी ऊंचाई में है। तो बरसात के दिनों में जब दोस्तों यहाँ पे पानी गिरता होगा तो यहाँ पर भी ये काफ़ी 10 फीट से ज़्यादा कहा जा सकता है दोस्तों इसकी गहराई होगी यहाँ से। तो ये भी एक खूबसूरत सा जलप्रपात बनाता होगा। तो दोस्तों पारापुर में काफ़ी सारे जलप्रपात हैं कहा जा सकता है।